नमस्कार दोस्तो आप सबने ममी का नाम तो सुना ही होगा लेकिन कभी सोचा है कि इसे ममी क्यों बोलते हैं ये क्यों बनाई जाती थी और कहां पाई जाती है फैक्ट फाइल्स में आज हम आपको ममी से जुड़े हुए कुछ तत्यों के बारे में बताएंगे अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो की सूचना आपको मिल सके हम सभी विस्व के साथ अजुबों में से एक मिस्व के बारे में जानते हैं ऐसा माना जाता है कि मिस्व के प्रामिड के अंदर ममी को रखा गया है मरत सरीर पर ले पादी लगा कर उसे सालों तक सुरक्षित रखने की प्रिक्रिया को ममी कहा जाता है ममी की उत्पत्ती प्राचिन काल में मिस्र में हुई मिस्र के लोग और बाकी देशों के लोग अपने प्रिया जानवरों की मिरत्यू के बाद उनकी ममी बनवा कर उन्हें सालों तक समाल कर रखते थे मिस्र में एक मिलियन से भी जादा ममी है इसके अलाबा पूरे विश्व में मानव और जानवरों की ममी आज भी पाई जाती है क्यों तैयार की जाती थी ममी प्राचिन मिस्र और विश्व के कई अन्य देश के लोगों का पनड़ जनम में विश्वास था और वे यह मानते थे कि मुरत व्यक्ति के सरीर को समाल कर रखा जाना चाहिए ताकि अगले जनम में वो उस सरीर को पा सकें इसी सोच की वज़े से प्राचिन काल से लोगों ने ममी बनाने की प्रिक्रिया सुरू कर दी लेकिन वास्विक्ता में यह अर्भी बासा के मुमिया सब्द से बना है अर्भी बासा में मौम या तारकॉल की लेप से सुरक्षित रखी गई चीज का अर्थ मुमिया होता है कैसे तैयार की जाती थी ममी प्राचीन काल में ममी बनाने में लगबग 70 दिन का समय लगता था और इसे बनाने के लिए धर्म गुरू के साथ साथ विशिसग भी होते थे ममी बनाने के लिए सबसे पहले मृत सरीर की पूरी नमी को समाप्त किया जाता था इस काम में कई दिन लगते थे, सरीर से नमी समाप्त होने के बाद उस पर कई तरह के लोशन, तेल और कई तरह के रोगन से मालिस की जाती थी फिर पट्टिया लपीटने का काम किया जाता था और पूरे सरीर पर पतले कौटन की परत दरपरत पट्टिया लपीटी जाती थी पट्टिया लपीटने के बाद सरीर के आकार से मिलते जुलते लकडी के ताबूत तयार किये जाते थे इन ताबूतों को रंकर मृत व्यक्ती या पसू के चेरे सहित उसका रूप दिया जाता था इसके बाद धरमगुरू के मतानुसार इस पर दार्मिक वाक्यादी लिखे जाते थे और एक दार्मिक समारो करके ताबूत को सरीर समेत चबूत्रे पर सम्मान के साथ रख दिया जाता था मिस्र में आज भी अपने प्रिय जनों और प्रिय पसू की ममी तयार करवाई जाती है वहीं साम्मेवादी देशों में लोग अपने महान नेताओं की ममी तयार करवाते हैं आदुनिक रूस के नर्माता और वोल्सेवे करांती के जनक लेनिन की ममी रूस में तयार करवाई गई थी और वहे आज भी वहां के म्यूजियम में रखी हुई है अगर आपको भी हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और स्वेर जरूर कीजिए हमारे इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसके लिए वीडियो के नीचे दिये हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें